हेलो फ्रेंड्स, Swad ka Safar में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए ब्रेड रोल की रेसिपी लाई हूँ, जो एक ट्विस्ट के साथ है। अगर आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.
जिसके लिए हमें चाहिए थ्री तीन बॉयल्ड आलू जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, लाल मिर्च पाउडर, सूखा Dhaniya powder, Garam Masala, नमक, amchoor powder और ब्रेड स्लाइस और हमारे cheese cube. अब अपने आलूओं में हरा धनिया मिक्स करें, डालेंगे, हरी मिर्ची डालेंगे। आप चाहें तो हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे आधी चम्मच, आधा चम्मच Garam Masala डालेंगे, एक चम्मच सूखा धनिया डालेंगे और आधा चम्मच amchoor powder डालेंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मिक्स हो गए हैं अच्छे से। अब इन्हें हम अपने हाथों में लेकर एक छोटा सा रोल बनाएँगे। उस रोल के बीच में जगह बनाकर cheese cube डालेंगे और इसको अच्छे से कवर कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से कवर कर लेंगे। देखिए हो गया हमारा रोल तैयार। कहीं से चीज़ नहीं दिख रही इसमें से, कवर हो गई अच्छे से। अब बाकी के रोल हम इसी तरीके से बना लेंगे। देखिए बन गए हमारे सारे रोल। अब इसे साइड में रखेंगे और एक बर्तन में पानी लेंगे। आप चाहें तो इसके साइड्स काट सकते हैं, मगर मैं नहीं काट रही हूँ, मैं ऐसे ही बनाऊंगी। इसको पानी में डिप करके अपनी हथेली पे रखेंगे अच्छे से और दूसरी हथेली से दबाएंगे, पानी को अच्छे से निचोड़ देंगे, सारा पानी निकाल देंगे। अब इसमें हम अपना ये रोल रखेंगे। देखिए मैं ट्रायंगल शेप में ये रखूंगी ताकि ब्रेड लंबी हो जाती है इससे, और इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे इसको चारों कोनों को, और अच्छे से दबाते हुए पानी को निचोड़ते हुए इसका रोल बना लेंगे। देखिए कहीं से भी आपको आलू दिखे तो उसको कवर कर देना अंदर करके हाथों से, उंगलियों की सहायता से, और ऐसे निचोड़ के पूरा रोल बना लेंगे।
देखिए, ऐसे पूरा रोल बना लेंगे इसको। देखिए, हो गया हमारा रोल तैयार। एक रोल और बनाएँगे इसी तरीके से। पानी में डिप करेंगे, दूसरे हाथ पे रखेंगे और एक हाथ की हथेली से दबाएँगे और तिरछे उसमें ही इस तरीके से अपना रोल रखेंगे और इसमें चारों कोनों को दबा देंगे और दबाते हुए रोल बना लेंगे अपना। देखिए, इस तरीके से दबाते दबाते रोल बना लेंगे। ये देखिए हमारा हो गया रोल तैयार। अब हम इसे फ्राई करेंगे। हमने तेल ले लिया एक बड़े बर्तन में, ये गर्म होने रख दिया है। वो गर्म हो गया अच्छे से। अब इसमें अपना रोल डाल दिया। चम्मच की सहायता से इसके ऊपर तेल डालेंगे, नहीं तो इससे क्या होगा कि अगर हम ये तेल नहीं डालेंगे तो कड़छी हमारे इसके साथ चिपकेगी जब हम पलटेंगे तो। अब हम इसको दूसरी साइड से भी तल लेंगे। एक साइड से हो गया तैयार। देखिए उलट पुलट करके चारों तरफ से क्रिस्पी होने तक तलेंगे। ये देखिए हो गया हमारा रोल क्रिस्पी। अब इसको हम निकाल लेंगे। अब इसी तरह से दूसरा रोल भी हम तलेंगे, इसमें डालेंगे और अपनी कड़छी की सहायता से इस पर भी तेल डालेंगे ऐसे, ताकि जब हम पलटे तो ये हमारी कड़छी के साथ इसकी गीली ब्रेड चिपके नहीं और इस सारी तरफ से अच्छे से तल जाए। अब हम इसको फिर पलट, इसको अच्छे से तल के इसको पलट लेंगे। देखिए हमने पलट लेंगे। अब उस तरफ दूसरी तरफ से भी इसको क्रिस्पी होने देंगे। ये देखिए सारी तरफ से क्रिस्पी हो गया है। अब इसको हम निकाल लेंगे। देखिए कितना क्रिस्पी लग रहा है ना। अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। देखिए इस तरीके से काटेंगे हम इसको तिरछे में। इसमें देखिए चीज़ हमारी, मैं दूसरा काट के दिखाती हूँ आपको। देखिए देखिए चीज़ कैसे मेल्ट हो गई हमारी इसमें। देखिए ये देखिए मोज़रेला चीज़।
ये देखिए मैंने प्लेटिंग कर दी है। आप इसको सॉस के साथ खा सकते हैं या घर की बनी हुई ग्रीन चटनी के साथ भी खा सकते हैं। आप यकीन मानिए, ये आपको बहुत टेस्टी लगेगा। आप ज़रूर बनाइए और अपने बच्चों को भी खिलाइए। Thank you.